kabj की समस्या बिल्कुल आम सी परेशानी हो गई है। हाल ही में हुए एक स्टडी में ये पता चला कि पाँच में से हर दो व्यक्ति को kabj की परेशानी है। दोस्तों, अगर हमारा पेट साफ नहीं रहेगा तो और भी कई सारी बीमारी आने में समय नहीं लगेगा। इसमें से सबसे पहली परेशानी है डिप्रेशन, यानी कि जिन लोगों का पेट साफ नहीं होगा उन्हें डिप्रेशन अपने आप हो ही जाएगा। लेकिन घबराइए नहीं, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ बेहद ही आसान से gharelu nuskhe बताऊंगा जिसका प्रयोग करके आप kabj जैसी समस्या को चुटकियों में दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं कि इस नुस्खे को बनाना कैसे है। दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए होगा मुनक्का। जी हाँ दोस्तों, मुनक्के को कुछ जगहों पर काली किशमिश भी बोलते हैं। दोस्तों मुनक्के का प्रयोग आपको यहाँ पे करना होगा। दोस्तों मुनक्के के सेवन से kabj बड़ी ही तेजी से दूर होता है। कई रिसर्च में भी ये पाया गया है कि मुनक्के का प्रयोग kabj को दूर करने की एक बहुत ही रामबाण औषधि की तरह काम करता है। दोस्तों यहाँ पे आपको लगभग दस मुनक्के का प्रयोग करना है। इस तरीके से आपको लगभग दस मुनक्के ले लेने होंगे और इसे रात में सोने से पहले एक कप पानी में भिगो करके रख देना है। सुबह जब आप सो करके उठेंगे तो आपको ये मुनक्के कुछ इस तरीके से दिखेंगे। दोस्तों सुबह सुबह बिल्कुल खाली पेट आपको इस मुनक्के वाले पानी को पी लेना है। इसके बाद इन बचे हुए मुनक्कों को आपको एक कप दूध में डाल लेना होगा। इस तरीके से आप एक कप दूध ले लेंगे और इसमें इन बचे हुए मुनक्कों को इस तरीके से आपको इन मुनक्कों को इसमें दूध में डाल लेना होगा। दोस्तों ध्यान रखिएगा कि दूध ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, दूध हल्का सा ठंडा ही रहना चाहिए। इस तरीके से आप इन मुनक्कों को इसमें डाल लेंगे। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे या फिर दस से पंद्रह मिनट के लिए इसे ऐसे ही दूध में भीगने के लिए छोड़ देंगे। सुबह सुबह बिल्कुल खाली पेट ही आपको इस दूध को पी लेना है और इस मुनक्के को चबा चबा के खा लेना है। इससे आपका पेट बिल्कुल सुबह सुबह ही पूरी तरीके से साफ हो जाएगा। दोस्तों ये नुस्खा बहुत ही ज़्यादा असरदार रहता है उनके लिए भी जिनको बहुत सालों से kabj की शिकायत रहती है, पेट ठीक से साफ नहीं हो पाता या फिर मल सख्त हो जाता है। जिन लोगों को भूख नहीं लगती है या फिर kabj की वजह से भूख नहीं लगती है उन लोगों के लिए भी ये नुस्खा बहुत ही रामबाण होता है। दोस्तों जिन लोगों को दूध नहीं पचता है या फिर वे लोग ये शिकायत करते हैं कि उन्हें दूध नहीं पच पाता है तो वो क्या करें, इसके लिए आपको इस दूध में एक चम्मच सौंफ के पाउडर को मिला लेना होगा। ऐसा करने से जिन लोगों को दूध नहीं पचता है या फिर लैक्टोज इंटॉलरेंस की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। दूध सही से पचेगा और पेट भी अच्छे से साफ होगा। इस नुस्खे का प्रयोग आप रोजाना कर सकते हैं। अगर आपको ये नुस्खा पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस डेली देख पाएँ। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे कल एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।